गांव में घुसने ही नहीं देंगे।
घुसने ही नहीं देंगे बीजेपी को।
कहते हैं ना चुनाव के अंतिम वक्त में माहौल कुछ से कुछ हो जाता है।
अंतिम वक्त तो आ चुका, तो चाहे कितनी ही बड़ी झूठ बोल रही है, वोट नहीं देंगे।
अच्छा।
दो बार तो मैं उनका एजेंट रहा हूँ, हर इनकी रैली में भी जाता था, अपनी जेब से पे तेल फूक के जाता था कार लेके। सरकार को लाठी दवांगे पूरी।
नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान। हरियाणा चुनाव में लगभग लगभग दो से ढाई महीने का वक्त बाकी है, लेकिन ग्राउंड पर बीजेपी और कांग्रेस दोनों की तैयारी शुरू हो चुकी है। लेकिन सबसे बड़ा जो निर्णायक फैसला है वो वोटर के हाथ में होता है। तो गांव दराज में जो वोटर है वो क्या कुछ सोच रहे हैं, क्या कुछ मुद्दे रहने वाले इस बार चुनाव के, क्योंकि विधानसभा के चुनाव तीन राज्यों के बहुत ही महत्वपूर्ण माने जा रहे हैं और खासकर हरियाणा में इस वक्त इसलिए हम लोग हरियाणा पहुंचे हैं और हरियाणा की जनता से बातचीत करने वाले हैं कि चुनाव का माहौल कैसे देख रहे हैं, क्या-क्या दस साल में हुआ, क्या बदलाव हुआ और इस बार क्या कुछ सोच रहे हैं। आप बताइए साहब, क्या नाम है?
वीरेंद्र धनखड़।
तो धनखड़ साहब बताइए जरा, इस बार हरियाणा में क्या होने वाला है? सबकी नजर जो है वो हरियाणा पर टिकी हुई है।
हरियाणा में एक तरफा कांग्रेस सरकार आई है,
अच्छा, क्यों?
क्योंकि बीजेपी से दुखी हो चुके हैं लोग।
अच्छा,
बीजेपी ने धंधे चौपट कर दिए और कोई काम नहीं हो रहा बीजेपी के राज में।
हाँ, इससे पहले खट्टर सरकार थी, अब खट्टर जी को हटा दिया और नए मुख्यमंत्री बनाए हैं, तो उनको
नया मुख नया मुख्यमंत्री भी तो उनका है।
अरे पिल्ला तो मत बोलिए, सारे मुख्यमंत्री है।
नहीं, हम वो बोलेंगे जो हमारे मुंह में आएगा ना वही बोलेंगे।
हाँ,
वो नया मुख्यमंत्री भी।
तो अब ये बताइए कि अभी चुनाव प्रचार की शुरुआत होगी, नेता नगरी के लोग भी आएंगे वोट मांगने के लिए, तो क्या मूड मिजाज बना रखा है?
हाँ, वो तो बीजेपी वाले तो गांव में आएंगे तो ऐसे ही रोड से वापस चले जाएंगे। सरकार को लाठी दवांगे लेकिन पूरी।
अच्छा, ये बताइए, लोकसभा चुनाव में तो फर्क दिखा, काफी फर्क दिखा, दस में से।
हाँ हाँ हाँ, और दिख अब और अब की बार और फर्क दिख जाएगा, इनकी आंखें खुल जाएंगी।
अच्छा, तो तो किसानों से उन्होंने माफी भी मांगी थी, उन्होंने कहा था कि नहीं समझ समझा पाए किसानों को।
हाँ, माफी मांगने से कोई हल थोड़ी ना होता है, माफ काम करने से हल होता है, माफी मांगने से हल क्या है बताओ।
हाँ, अच्छा ये बताइए कि बहुत बार देखते हैं कि मोदी जी के चेहरे पर वोट पड़ता है,
नहीं, मोदी मोदी को तो मोदी के चेहरे पे काली पोत दी,
क्यों
काली पोत दी। हमारे यहाँ कोई कई पोस्टर दिखाई दिया तेरे को? रोहतक एरिया मोदी का पोस्टर ना दिखे, इतनी नाराजगी है।
इतनी नाराजगी है? और नए मुख्यमंत्री के चेहरे पर वोट डलेगा?
ना ना, उसके पे भी नहीं डल रहा है।
और खट्टर?
deepender hooda जिंदाबाद है यहाँ पे।
अच्छा, deepender hooda.
हाँ, भूपेंद्र को भी नहीं मानते हम, उसके पिताजी को नहीं मानते, दीपेंद्र को मानते हैं।
अच्छा अच्छा, तो यूथ के साथ है।
हाँ हाँ, यूथ के साथ है जो कि इन्होंने अग्निवीर चला दी।
हाँ हाँ
बच्चा बहन जो जाओ है फौज में, चार साल नौकरी करेगा ना, कौन का रास्ता करे, मेरा बदमाश बन के उल्टा आ जाएगा और गोली चलाना और सीख क्या होगा।
हाँ, हम्म हम्म अच्छा।
है आंधी है बाबू को ठोकेगा गोली।
हाँ, तो किस मुद्दे पर चुनाव होने वाला है और गांव में जो आएंगे वोट मांगने के लिए तो क्या क्या सवाल पूछने वाले हैं आप लोग?
गांव में हम बढ़ने को नहीं देवा।
अच्छा।
हाँ, ओड़ा अड्डे पे बैठा हूँ मैं, ओड़ा अड्डे को वहाँ चलो तुम यार आओ मन्ना।
अच्छा, तो गांव में घुसने ही नहीं देंगे?
घोषणे नहीं देंगे बीजेपी को।
पिछली बार जैसे तैसे तो सरकार बना ले गए थे।
पिछली बार तुम्हारी आंख मिच गई थी, अब तो खुल गई, इन्होंने खोल दी, बीजेपी ने पूरी तरह खोल दी है आंख।
अच्छा। हाँ। अच्छा,
अब की बार नहीं मिचेंगी आंख।
तो पिछली बार कैसे मिच गई थी?
पिछली बार माले में काम करेंगे कुछ, वादे करें थे, वादे ये भूल गए, इनको वादे याद नहीं है अपने।
अच्छा। हाँ। हाँ। चलिए, वादे याद हैं आपको या नहीं है?
वादे सारे याद हैं जी, पर कोई करता तो हाथ नहीं।
हाँ। क्या क्या वादे किए थे?
क्या करे हमने मारा, क्या करे हमने बता दे, हमारे प्लाट दवाए नहीं और जो सरकारी नौकरी वह खत्म कर दी और स्कूलों के बच्चे हैं ये पढ़ाई, हाँ ये स्कूल की पढ़ाई ये भी खत्म कर दी।
हाँ। हम्म। अग्निवीर की बात कर रहे हैं। हम्म।
तो कोई अग्निवीर की चार साल नौकरी करेगा, चार साल नौकरी करके वो क्या करेगा फिर?
हाँ। हम्म।
या तो फिर या अपने बच्चों की संभाल भी नहीं कर सकता, शादी होगी उसकी, मैं शादी हुआ पाँच चार पाँच लाख ब्याह में ला देगा, पाँचों फिर वो उसा का उसा रहेगा, ना तो नून का रहे ना नून का रहे।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो सरकार ऐसा काम करो ना भाई जो
अच्छा ये बताइए, केंद्र में मोदी जी की सरकार है, तीसरी बार बनी, गठबंधन से बनी है, लेकिन तीसरी बार बन गई जैसे तैसे करके।
बनी
लेकिन वो कहते हैं कि ऐसी सरकार बनी जो सत्तर सालों में नहीं बनी, ऐसा लगता है आपको?
नहीं, ऐसा नहीं, सत्तर सालों में नहीं, ये तो सिर्फ थोड़ा हाँ फर्क रह गया। कोई भी विचार है आदमी के, उससे विचार थोड़ा अलग हो गया। ये हमारी दो विधान लोकसभा की पांच सीटें कांग्रेस की आई हैं, हाँ, तो उसमें इतना फर्क दिख गया कि ये बाजे बाजे आंटते हैं।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, को कहीं है, को कहीं है, को आज रैली गुड़गांव कर रहा है, को नारनौल कर रहा है, को कहीं कर रहा है।
हाँ। हाँ।
तो लोगों की समस्या ऐसी और एक बाजू बाज हो रहे हैं आकि इनके ना जो पार्टी आएगी वो अपने मुद्दे पूरे दिखाएगी।
हाँ। हाँ। हाँ।
जो कोई भी पार्टी
कुरुक्षेत्र से बीजेपी ने शुरुआत की है चुनाव रैली की, वो कह रहा है कुरुक्षेत्र से जो है वहां से जीत हासिल करेंगे।
कुरुक्षेत्र से, कुरुक्षेत्र से भी हारेगा इनके ने,
कुरुक्षेत्र से हरा देंगे इन्होंने।
अच्छा।
हाँ पक्का में हारेगा, करनाल से भी हारेगा इनके,
अच्छा, तो जैसा लोकसभा चुनाव में दिखा वैसे विधानसभा में दिखेगा।
वै, वैसे ही विधानसभा में उससे इक्कीस, इक्कीस के पचास अस्सी परसेंट ऊपर जाएगा।
अच्छा। हम्म। अच्छा ये बताइए, नए मुख्यमंत्री जो बने हैं वो किसानों को लेकर कह रहे हैं कर्ज माफी कर देंगे और तमाम चीजें वादे कर रहे हैं।
कर क्या क्या का कर्ज माफा कर दिया?
हम कर्जा ले ही नहीं रहे।
हैं?
हम कर्जा ही नहीं ले रहे किसी का, हम माफ किसका करेगा?
हाँ। अच्छा।
हाँ?
हैं?
दो मैं दूध की बांध दी।
क्या माहौल दिखाई दे रहा है चुनाव से पहले ही बताओ।
भाई सुना तो पहले जो दो मैं दूध की बंद ना पीवांगे तो वोट देंगे, कांग्रेस को देंगे वोट तो।
अच्छा, कांग्रेस को क्यों? कांग्रेस में क्या बढ़िया लगा?
कम से कम हमारे यो कितना सुधा छोरा यो जो बना सांसद, कितना शरीफ बंदा है ये।
अच्छा, deepender hooda की बात कर रहे हैं।
है वो कोई हाँ, इसे शरीफ है कोई भी बता दे।
अच्छा,
आप घूम रहे हो, इसे शरीफ है कोई?
सही बात है। अच्छा ये बताइए, मोदी जी के चेहरे पर अगर चुनाव लड़ते हैं तो कैसा होगा रिजल्ट?
तो मोदी कह दिन बैठे रहेगा, आगे कुछ और नहीं चाहिए। मोदी मोदी रहेगा, कह दिन रहेगा। मोदी बूढ़ा हो गया, बूढ़ा हो गया वो, पचहत्तर के पार मान ले रिटायर। जो ये पब्लिक ने कहे हैं, ये सरकारी मुलाजिम जो सर्विस करे हैं उनको अट्ठावन साल में रिटायरमेंट कर देते हैं, और मोदी को सत्तर पचहत्तर साल तक कुर्सी बिठा रखा, उसको रिटायर क्यों नहीं किया? आडवाणी को रिटायर कर दिया था, क्यों किया था?
हाँ, क्योंकि उम्र हो गई थी।
है उसके बाद उसकी इसकी उम्र नहीं हो रही, पचहत्तर साल के पार हो गए हो, इस जो रिटायर क्यों नहीं किया पब्लिक ने?
हाँ, इनकी भी हो रही है।
पार्टी ने रिटायर क्यों नहीं किया?
तो Haryana के चुनाव में कौन सा ऐसा दो तीन मुद्दा जो जनता के जहन में है, मतलब जिसको सोच रहे हैं?
जनता के चाहे मैं या जो काम करवाओगी ना उसके वोट देगी पब्लिक। हमारे गांव का तो है, जो आगे काम करवाओगा उन गांव में पानी हो या सफाई हो, बिजली हो, जो भी काम होगा, जो सफाई काम करवाओ,
दस सालों में खट्टर सरकार अभी गई है, दस सालों में कुछ करवाया नहीं करवाया?
कुछ नहीं करवाएगा खट्टर सरकार। एक आदमी भी गांव से लिया को
और सैनी जी बने उन्होंने कुछ किया?
वो तो अब बना नहीं भाई, वो उनको कठपुतली उसकी उनकी जो उनके बाद कठपुतली है, जब उन्होंने वो हटा दिया, वो बैठा दिया।
अच्छा, कठपुतली है।
मोदी ने उसका डब्बी था, उन्हें अपनी गेल ले गया, वो सेंटर में ले गया, उसको बना दिया उसको वो मंत्री।
अच्छा, बहुत नाराजगी है, है?
बहुत ज्यादा।
आप क्या सोच रहे हैं जी?
हम क्या सोच रहे हैं जी, यही सोच रहे हैं हमारे गांव में ना तो बिजली है ना पानी है, और स्कूल है वो सरकारी, वो बंद होने के लिए चल रहा है।
हाँ। हाँ।
मास्टरों को इतना काम दे रखा है, बच्चों को पढ़ाने के लिए टाइम नहीं है।
हम्म,
मास्टर नहीं पढ़ाने लायक है,
मास्टर।
मास्टर नहीं पढ़ाते।
मास्टर ही पढ़ाने लायक नहीं है।
अच्छा,
अगर किट ना ना
हाँ, चलो ये बताइए, आपके हिसाब से इस बार चुनाव कौन से मुद्दे पे होना चाहिए, क्या सोचा जा रहा?
हमारे गांव में तो कोई मुद्दा भी नहीं है जी।
हाँ,
माँ वोट गिरा टाल मारेंगे, ऐसा भ्रष्ट देश।
चलिए, बीजेपी अच्छी लगी कांग्रेस?
हमने तो कांग्रेस अच्छी लगी भाई।
कांग्रेस अच्छी लग रही है।
हाँ, इससे अच्छी है, इससे तो बहुत अच्छी है।
अच्छा, हम्म, क्या कह रहे हैं?
नहीं, ऑफ ऑफ रिकॉर्ड।
हाँ, नहीं, अच्छा ये बताइए, कौन कौन से मुद्दे पर यूथ क्या सोच रहा है इस बार चुनाव से पहले, यूथ क्या सोच रहा है?
I am an employ और मैं कैमरा पर डिबेट नहीं करता।
अच्छा, चलिए आप बता दीजिए। हाँ,
मैं पहले ना, मैं खुद भी बीजेपी का कैंडिडेट भी रह चुका हूँ।
अच्छा, बीजेपी से?
हाँ।
तो बीजेपी समर्थक थे?
हाँ, समर्थक नहीं, दो बार वोट भी गिरी है बीजेपी की।
अच्छा, अच्छा,
दोनों बार। और इसके एजेंट भी बनते थे बीजेपी, हाँ, बूथ एजेंट।
अच्छा, बूथ एजेंट। अच्छा,
और अब की बार वोट भी नहीं देंगे और गांव में घुसने भी नहीं देंगे।
तो जब बूथ एजेंट इतने बदल गए, क्यों बदल गए?
हाँ, तो इन्हें खुद बदल दिए ना, मजबूर कर दिए।
अच्छा, मजबूर।
काम तो कोई किया ही नहीं।
अच्छा,
हमारे को तो आज तक उनने ये नहीं पूछा है तुम्हारा क्या हाल है, मर रहे हो या जी रहे हो।
अच्छा।
अरे गांव में आके ये नहीं पूछा
चलो चलो भाग जाओ।
हाँ।
अब तुम मरे हो जियो हो, तुमको पानी मिलता नहीं मिलता, इसे पानी से उसी चीज क्या होगी, पानी से थोड़ी चीज कोई नहीं ना।
हाँ। ठीक है।
और हमें ना एक
आ, हाँ, ये चुनाव से पहले अगर कोई ऐसा वादा कर दे सरकार तो फिर आप लोग क्या करने वाले हैं?
अब तो चाहे कितनी ही बड़ी झूठ बोल रही है, वोट नहीं देंगे।
अच्छा। अच्छा, झूठ बोलने कितने बड़ी
आज कितना बड़ा झूठ वादा, कितना बड़ा वादा कर लो, क्यों इतना झूठे वादे करने हैं?
अच्छा।
विधायक साहब भी बने,
जो दो बार झूठे वादे कर चुके हैं तो तीसरी बार इनको करने में क्या लगता है?
हाँ,
एमपी साहब बने, एक भी नहीं
तीसरी बार भी तो कर सकते हैं।
दो बार, एक बार आपने जो चुना तो फिर दूसरी बार क्या सोच के चुना?
दो बार, दो बार तो मैं उनका एजेंट रहा हूँ, दोनों बार रहा हूँ।
हाँ, अच्छा, दोनों बार एजेंट रहे हैं।
हर वो मतलब हर इनकी रैली में भी जाता था और अपनी जेब से तेल फूक के जाता था कार लेके, चार बंदों को भी साथ बिठा के ले जाता था, उनका खर्चा भी था।
अच्छा। अच्छा। हम्म। हम्म।
उससे पूछ ले जो हमारे हल्के से है ना बीजेपी का, उससे पूछ ले, रामोतार था, रामोतार से पूछ ले कभी एक पैसा लिया है क्या तेरे तुम्हारे से?
हम्म। हम्म। अच्छा, और आप विरोध कर रहे हैं, तो इस चुनाव में काफी फर्क पड़ने वाला है।
और हर रैली में जाता, अब विरोध कर रहा हूँ। फर्क पड़ने वाला नहीं है भाई, पड़ चुका है।
चुका है,
हाँ पड़ चुका है। जो अब की बार अगर पांच पांच सीट
कहते हैं ना चुनाव के अंतिम वक्त में माहौल कुछ से कुछ हो जाता है।
अंतिम वक्त तो आ चुका, इनका अंतिम वक्त तो पहले ही दिखा दिया है, पांच पांच सीट करके लोकसभा में दिखा दिया, विधानसभा में चौपट मार देंगे।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, लोकसभा में जेजेपी पिछली बार बीजेपी के साथ चली गई, इस बार क्या माहौल दिखाई दे जेजेपी को लेकर?
जेजेपी, जेजेपी वाले का उठाऊ चूल्हा है, ठीक है, जहाँ खाने ने मिल लेगा वहीं जाएगा।
हाँ। अच्छा। अच्छा। हाँ, जेजेपी में भरोसा नहीं।
जेजेपी पर कोई भरोसा नहीं हमें।
अच्छा।
हाँ, जेजेपी तो लाडू है, मोटा लाडू नहीं होता पत्तल पे,
जेजेपी खत्म है।
हाँ।
जिस बल मोटा लाडू धरेंगे उस बल गुड़ दिया है, वो तो जेजेपी का तो वो हाल है, भरोसा नहीं करेंगे।
अच्छा, तो इस बार भरोसा नहीं करेंगे। चलिए भैया, देखिए ये गांव का माहौल है। गांव का नाम भी बता दीजिए।
शिमली रोहतक के पास है।
सिमली। तो रोहतक में आ, जिला रोहतक ही लगता है।
हाँ, जिला रोहतक,
कलानौर हल्का और जिला रोहतक।
हाँ,
जिला रोहतक।
चलिए जिला रोहतक में है और तमाम लोगों से बातचीत करें अलग अलग जगह जाकर कि क्या कुछ माहौल है ग्राउंड पर, क्या कुछ लोग सोच रहे हैं, क्योंकि चुनाव का वक्त करीब है और आ, इसी वक्त में वोटर जो है वो अलग अलग मुद्दों को लेकर सोचते हैं। तो गांव में क्या कुछ माहौल है आ, ये आपको दिखा रहे हैं। इसके बाद शहर में भी जाएंगे, वहाँ का भी माहौल दिखाएंगे। फिलहाल के लिए नमस्कार।